सहारनपूर उत्तर प्रदेश प्रांत का एक शहर है सहारनपूर की स्थापना 1340 के आसपास हुई और इसका नाम एक राजा सहारनपीर के नाम पर पढ़ार सहारनपूर की काश्ट कला और देवबंद दारूल उलूम विश्वपटल पर सहारनपूर को अलग पहचान दिलाते हैं शहर के उद्योगों में रेलवे कारेशाला है, सूती वस्त्रो और चीनी प्रसंसकरण, कागज, गता निर्मान, सिग्रेट उद्योग और अन्य उद्यम शामिल है यहां दफ्ती और मोटा कागज, कपड़ा बुन्ने, चमडे का सामान बनाने और लकडी पर नकाशी का काम अधे किया जाता है सहारनपूर कृशी उत्पादों का एक सक्रिय केंद्र भी है आसपास के छेत्र की प्रमुख फसलें आम, गन्ना, गेहू, चावल और कापास है करें शहर में एक केंद्र फल शोद संस्थान, राजकी एवा नस्पतिक उद्यान, एक पिमान चालन, प्रशिक्षन केंद्र और कई-कई तक्नीकी और प्रबंधन संस्थान और महाविद्याले स्थितें यह प्रसिद रेल्वे स्टेशन है यहां से निकटवर्ती स्थानो हरिद्वार, देहरादून, रिशिकेश, विकाश नगर, पूंटा साहीब, चंडीगड, अंबाला, कुरुक्षेत्र, दिल्ली, यमनोत्री को सड़के गई है 2011 की जंगरना के अनंतिम आंकडों के अनसार सहारनपूर नगर निगमक्षेत्र की जंचंख्या 7,3,345 और सहारनपूर जिले की जंचंख्या कुल 34,64,228 है सहारनपूर में प्राचीन शाकुमभरी देवी सिद्धपीट मंदिर, इसलामिक शिक्षा का केंदर देवबंद आरुल उलूम, देवबंद का मामबाला सुंदरी मंदिर, नगर में भूतेश्वर महादेव मंदिर, कंपनी बाग आदी प्रसिद स्थल है शाकुमभरी देवी मंदिर, सहारनपूर से 40 की में की दूरी पर स्थित है जो शेहर के शाकुमभरी क्षित्र में आता है हाला कि इस मंदिर का कोई इतिहासिक और पुरा तात्पे कोई लेख नहीं है लेकिन सामाने रूप से माना जाता है कि यह मंदिर काफी प्राचीन है इस मंदिर की मूर्तियां काफी प्राची नहीं दिखती हैं और कुछ लोगों का तो मानना है कि इन्हें मराठाकाल के दोरान स्थापित किया गया था जबकि अन्य लोगों का मानना है कि आदी शंकराचा रेने अपनी तपस्याक को यहीं किया था इन सभी मतों के अलावा, इस मंदिर में साल भर में लाखों शदधालवाते हैं और दर्शन करते हैं इस मंदिर में माता की पूजा की जाती है और माना जाता है कि माशा मुंभरी देवी ने महेशासूर महाधार्ते को मारा था और लगभग एक सौ साल तक तपस्या की थी जबकि वेह महीने में केवल एक बार अंत में शाकहारी भोजन ग्रहन किया करती थी